तो यहां पर मैंने मैंने डार कमपाउंड लिया है आप कोई भी चौकलेट ले सकते हैं और चौकलेट का मैंने अल्मुस्ट दो स्लैप्स लिया है और अब चौकलेट को उन चोटे-चोटे पीसेज में कट कर लेंगे अब इसे मेल्ट करने के लिए हीट प्रूफ बाउल में रखना है अब यहां पर मैंने एक बरतन में लिया है दो कब पानी पानी हमें इतना लेना है ताकि जो चौकलेट पानी को टच ना करें अब हम चौकलेट माला बाउल इस पर रखेंगे चौकलेट को आपको 80% तक मेल्ट कर लेना है 80% मेल्ट करने के बाद इसे आप कैस के उपर से हटा दे और इसे यहां पर मेल्ट करने के लिए मैंने सिलिकॉन स्पेचला यूज़ किया है इसे तो यह इसे मेल्ट कर लेंगे यह आसानी से देखिए मेल्ट हो जाता है अब आप इसे पाइपिंग बैग में भर करके कोजी डिजाइन बना सकते है वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना और चानल के भी सब्सक्राइब